स्टैंडर्ड स्केलर हमने देख लिया, अब min-max scalar और मैक्स एब्सोल्यूट स्केलर देखते हैं। मैं डायरेक्टली स्क्रीन पे जाता हूँ, कुछ नहीं करना आपने। आपने यहाँ पे ये जो आपने पिछले लेक्चर में किया था import pandas S P D from scikit learn pre processing import standard scaler, यहाँ पे कॉमा लगाएं, यहीं पे आप min-max scalar ले आएँ और यहीं पे आप मैक्स एब्सोल्यूट स्केलर ले आएँ, ठीक है। ये तीनों के तीनों यहीं पे इंपोर्ट हो गए। ये तीन स्केलर मैंने इंपोर्ट किए हैं, ज़्यादा नहीं मैं कर रहा। मैं इसको रन करता हूँ, ठीक है। अब आपका ये वाला डेटा जो पहले ही आपने रन किया हो तो इसको रन करें, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, ये सारे का सारा कोड उठाता हूँ, यहाँ पे लिखता हूँ min-max scalar, ठीक है। यहाँ पे इसे पेस्ट करता हूँ। अब चेक कीजिएगा, सिर्फ चेंज आपने यहाँ पे करनी है, इस जगह पे आपने लिख देना min-max scalar, that's it. कोई बड़ा मसला नहीं है, कोई मसला ही नहीं है आपको समझने का। मैं इसको रन करता हूँ, लो जनाब ये min-max स्केल डेटा, और आपने देखा ये ज़ीरो से वन की रेंज में है। That's, that's how much, मैं अगर urdu में बोल दूँ तो बेहतर है, इतना आसान है ये काम, सिर्फ ये चीज़ चेंज करनी है। बाकी वैसे आपने ट्रांसफॉर्म किया हुआ है, ये वाला कोड भी नहीं ज़रूरत, डायरेक्टली आपने दो लाइनें लिखनी है min-max scalar और स्केलर को फिट ट्रांसफॉर्म कर दिया डेटा पे, that's it. अगर स्पेसिफिक कॉलम को करना है तो आप यहाँ पे इस तरीके से, अ, स्क्वायर ब्रैकेट लगा देंगे। अच्छा, ये तो हो गया min-max scalar. अब आप कहेंगे कि इससे आगे जो मैक्स एब्सोल्यूट स्केलर है उसको कैसे करेंगे। मैं यहाँ पे मैक्स एब्सोल्यूट, एब्सोल्यूट या इसको हम ऐसे लिख देते हैं max A B S scalar. इसको हम देखने के लिए मैं सेम वही कोड पेस्ट करता हूँ। यहाँ पे स्टैंडर्ड स्केलर की बजाय आपने मैक्स एब्सोल्यूट स्केलर लगाना है and simply boom, that's it. This is how you can actually scale your data like this. और आपको पता है कि मैक्स, मैक्स एब्सोल्यूट स्केलर के अंदर आपका डेटा जो है वो किस तरीके से स्केल होता है। अब मैक्स एब्सोल्यूट का जो फॉर्मूला है this is little bit different than min-max scalar. ये तो ज़ीरो से स्टार्ट हो गया ना, अब आपके पास एब्सोल्यूट ज़ीरो से ये स्टार्ट होगा। अगर कोई एब्सोल्यूट ज़ीरो की वैल्यू आई तो वो वहाँ पे आएगी, ठीक है। सो अगर आपने इसमें और इन्फॉर्मेशन लेनी है तो आप यहाँ पे जाके मैक्स एब्सोल्यूट स्केलर को और भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। लेकिन अगर आप गौर करें मैक्स एब्सोल्यूट स्केलर ने भी ऐसे लग गया, बाकी स्केलर भी ऐसे लग गए। इसका मतलब है कोई भी स्केलर आपने लगाना है, आपने सिंपल क्या करना है, कोई भी स्केलर लगाने के लिए from S K learn dot pre processing import. अब आप यहाँ पे लिख सकते हैं कोई भी नाम, robust scalar भी है एक, ठीक है। robust scalar क्या करता है, अगर आप यहाँ पे देखें तो अगर मैं यहाँ पे कंट्रोल एफ करके robust scalar लेके आऊँ, ये Robust scalar है। Robust scalar क्या करता है बेसिकली, ये कोई भी जो आपके ट्रांसफार्मर्स वगैरह हैं उनकी बेस पे आपके आउटलायर्स को भी सेट कर देता है, ठीक है। रोबस्ट है ये स्केलर, आप ये भी यूज़ कर सकते हैं। ये क्या करेगा, आपके डेटा को और भी अच्छे से स्केल कर देगा, ठीक है। Let's see, मैं यहाँ पे Robust scalar लगाता हूँ और यहाँ पे ये वाला डेटा पूरे का पूरा कॉपी करता हूँ, यहाँ पे पेस्ट करता हूँ, इसकी जगह पे मैं Robust scalar लगा के देखता हूँ, अगर ये काम किया ठीक, वरना we will see. लो जनाब, ये आ गया Robust scalar, सिंपली माइनस वन से वन तक आ गया। सो, इसने क्या किया, आउटलायर्स अगर डेटा में होंगे उनको भी एक रेंज में ले आएगा, थोड़ा सा और पीछे चला जाएगा। And these kind of scalars are very important whenever you use them. और यही नहीं, डेटा प्री प्रोसेसिंग के अंदर ये सारी कमांड्स हैं जो हम बार बार देख रहे हैं, ठीक है। And then you can actually do this kind of scaling on each feature. और ये एक इंपॉर्टेंट स्टेप है आपके डेटा को एक रेंज में लाने के लिए, डेटा को ट्रांसफॉर्म करने के लिए। समझ आ गई यहाँ पे बात की। अब इसके अलावा मैंने जो आपको दूसरे बॉक्स कॉक्स मेथड बताए हैं और कुछ और किस्म के मेथड बताए हैं, उनके थ्रू भी हम डेटा को नॉर्मलाइज करते हैं, डेटा को गॉसियन डिस्ट्रीब्यूशन में कन्वर्ट करते हैं। Let's see their example कि वो कैसे काम करते हैं।